आज हम बनाने वाले हैं बच्चों के लिए बहुत ही अच्छी सी रेसिपी जो आप उनको लंच बॉक्स में दे सकते हैं। ये टेस्टी तो है ही और साथ साथ में हेल्दी भी है, तो मम्मा को भी प्रॉब्लम नहीं होगी कि बच्चे ने खाया नहीं खाया। तो ये अगर आप दोगे तो बच्चा हंड्रेड परसेंट Tiffin भी फिनिश करके आएगा और उसको ये टेस्टी भी लगेगा। तो इसके लिए हम लेंगे सबसे पहले एक कप गेहूं का आटा, इसमें ऐड करेंगे एक कप बनी हुई दाल। आप अगर सुबह ये बना रहे हैं तो अगर आपने रात को दाल बनाई है तो उसको फ्रिज में रख दीजिए, वो आप यूज़ कर सकते हैं, या आप चाहो तो फ्रेश दाल को भी यूज़ कर सकते हैं। फिर इसमें ऐड करेंगे हाफ टी स्पून नमक। बाकी मसाले कुछ ऐड करने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि दाल में ऑलरेडी सारे मसाले हैं। अब इसको हम अच्छे से मिक्स कर लेते हैं और पानी की रिक्वायरमेंट नहीं होगी क्योंकि इस दाल के अंदर ऑलरेडी पानी है। अगर आपको रिक्वायरमेंट लगे तो आप पानी डालिए, अदरवाइज़ इससे अच्छा सा आटा गूंथ लीजिए। अब हमें क्या करना है, इस तरह से एक रोटी बेल लेनी है, एकदम पतली नहीं बेलनी है, थोड़ी सी हमें उसको मोटी रखनी है। अब इस रोटी के ऊपर हम ग्रेट किया हुआ चीज़ अच्छे से फैला देंगे। फिर डालेंगे हरे धनिया के पत्ते, स्प्रिंकल करेंगे ऑल पर्पस सीजनिंग और थोड़े से स्प्रिंकल करेंगे ऑरिगेनो और चिली फ्लेक्स। इसके बाद हमें क्या करना है, रोटी के चारों तरफ पानी लगा देना है ताकि हम इसको जब रोल करेंगे तो ये अच्छे से आपस में चिपक जाए। अब हम इसको रोल कर देंगे। फिर हमें इस तरह से कट्स लगा देने हैं ताकि ये छोटे छोटे पोर्शंस में बट जाए। इसके बाद हमें हर पोर्शन को उठाना है और इस तरह से हमें प्रेस करना है। सारे पोर्शंस को हमें इसी तरह से प्रेस करना है। इसके बाद इनके ऊपर थोड़ा सा हमें सूखा आटा डाल देना है ताकि ये आपस में चिपक नहीं जाए। अब लेंगे एक पैन, उसके ऊपर थोड़ा सा स्प्रेड करेंगे ऑयल। आप चाहो तो घी या बटर का यूज़ भी कर सकते हो। इसके बाद एक एक करके सारे ये जो दाल के बाइट्स हैं इसके ऊपर हमें रख देने हैं। अब इस तरह से हमें ढक देना है। एक तरफ थोड़ी देर कुक हो जाए, इसके बाद इसकी साइड को चेंज कर देंगे और इसी तरह से साइड चेंज कर करके हल्के हल्के स्पैचुला से हमें प्रेस करके इनको अच्छे से कुक कर लेने हैं। अब आप देख सकते हैं ये अच्छे से कुक हो चुके हैं, बहुत ही अच्छा कलर इनमें आ चुका है। तो बस बन गई हमारी बच्चों की बहुत ही अच्छी सी रेसिपी। आप इसको घर के बने हुए टोमेटो सॉस के साथ बच्चों को Tiffin में दे सकते हैं। तो ये थी आज की हमारी दाल बाइट्स बोल सकते हैं या फिर आप बोल सकते हैं दाल के कॉर्न की रेसिपी। तो अगर आपको मेरी ये रेसिपी अच्छी लगी हो तो please like and subscribe my channel. Thanks for watching.